नमस्कार, मैं संदीप नोखवाल आप सभी का स्वागत करता हूं आज की ताज़ा खबरों में। दर्शकों से कहना चाहूँगा कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें। अगर आपने फॉलो या सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, और साथ में आप संदीप नोखवाल मेरे पर्सनल पेज को भी आप यूट्यूब फेसबुक पर सर्च करके वहाँ से फॉलो सब्सक्राइब कर सकते हैं, ताकि आपको जो है जानकारी व इंटरटेनमेंट वीडियो मिलती रहे। बात करते हैं आज के मौसम की। आज आईएमडी ने बारह शहरों में, हरियाणा के बारह शहरों में बारिश का अलर्ट जारी कर दिया है। जानकारी के लिए बता दें कि चंडीगढ़ के अंदर बारिश सुबह से हो रही है, झिमझिम बारिश चंडीगढ़ के अंदर हो रही है और हरियाणा के अंदर भी मौसम काफ़ी यहाँ पर हो चुका है, यानी बारिश का मौसम हो चुका है। आज शाम तक कभी भी बारिश हो सकती है। चालीस किलोमीटर स्पीड से हवाएं चलेंगी और कल तक बारिश का मौसम हरियाणा के अंदर रहने वाला है। येलो अलर्ट किन किन शहरों में किया गया? थानेसर, रादौर, इंद्री, पेहवा, शाहाबाद, अंबाला, कालका, बराड़ा, जगाधरी, छछरौली, नारायणगढ़, पंचकूला, यानी चंडीगढ़ के साथ लगते सभी शहर शामिल है। आपको बता दें कि यहाँ पर तेज हवाएं चलने की भी जानकारी दी गई है और ऐसे में आप देख सकते हैं कि इन हवाओं के कारण किस प्रकार से यहाँ पर जो हो सकता है, यानी बारिश के कारण किस प्रकार से ठंड बढ़ रही है, चीज़ भी आप देख सकते हैं। और ठंड बढ़ने के साथ साथ जो हरियाणा के अंदर किसानों को चिंताएं बढ़ नहीं रही है। काफ़ी लोग कहते हैं कि बारिश से नुकसान होगा, लेकिन इस बारिश से कोई भी नुकसान नहीं है, यानी किसानों की फसलों को कोई नुकसान नहीं है। हालांकि कणक की फसल पकने में ये बारिश मदद करेगी, क्योंकि बारिश के कारण ठंड होगी। ज़्यादा बारिश तो हो ही नहीं सकती, क्योंकि अगर ज़्यादा बारिश होगी तो भी फायदेमंद है किसानों के लिए, क्योंकि फसलों को पानी की ज़रूरत है। और ऐसे में आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से जो है किसान, हमारे हरियाणा के किसान खासकर जो बॉर्डर पर बैठे हुए हैं अपनी समस्याओं को लेकर, और इस समस्याओं के साथ साथ अगर बारिश हो जाए तो किसानों की कुछ समस्याएं या किसानों के जो पानी लगाने की जो चिंताएं हैं दूर हो जाएगी। वहीं पर हरियाणा के अंदर ये अलर्ट जारी किया गया है। और वहीं पर आपको बता दें कि दो से पाँच दिसंबर के दौरान मौसम आमतौर पर खुश्क व उत्तरी पश्चिमी हवाएं चलने से रात के तापमान में हल्की गिरावट होने की संभावना बताई गई है और सुबह के समय धुंध रहने की संभावना भी बताई गई है। यानी दिसंबर का मौसम काफ़ी ठंडा रहने वाला है। हरियाणा में दो महीनों में अक्टूबर और नवंबर में सात परसेंट कम बारिश हुई है। वहीं पर लगातार जो है बारिश सामान्य से ज़्यादा दर्ज की गई है, काफ़ी गिरावट देखी जा सकती है तापमान के अंदर। गेहूं की फसल के लिए अच्छा मौसम रहने वाला है। हरियाणा में इन दिनों का मौसम गेहूं काश्तकारों के लिए काफ़ी अच्छा बना हुआ है। विशेषज्ञों का कहना है कि गेहूं की फसल के लिए अधिकतम तापमान अट्ठाईस डिग्री और न्यूनतम तापमान दस डिग्री सबसे अच्छा रहता है। इन दिनों सबके अधिकांश जिलों का तापमान आसपास ही है। वहीं पर बिजाई के समय और फसल की ग्रोथ के लिए काफ़ी अच्छा समय है और यदि मौसम अच्छा रहता है तो इस बार की फसल अच्छी होने की संभावना भी बताई गई है। और काफ़ी अच्छा मौसम जो हो सकता है, यानी बारिश के कारण काफ़ी अच्छा फ़ायदेमंद किसानों के लिए हो सकता है और काफ़ी फ़ायदे की बात ये किसानों के लिए हो सकती है। और बारिश के कारण जो है मेरे दर्शकों की जिम्मेवारी बनती है, मेरे दर्शक जो किसान उनकी जिम्मेवारी बनती है कि बारिश की अलर्ट को देखते हुए अपनी फसलों की उचित व्यवस्था करें या कहीं पर जाने का प्रोग्राम बना रहे हैं तो उसकी उचित व्यवस्था करें। हरियाणा के अंदर आज से बारिश के साथ साथ ठंड की भी शुरुआत हो चुकी है, यानी भयंकर वाली ठंड की शुरुआत दिसंबर में हो चुकी है। इसको लेकर आप कमेंट कर सकते हैं, बने रहिएगा HBN 24 news के साथ, जुड़े रहिएगा। जय हिंद।